नमस्कार दोस्तों शीवान से गजट में आपका हार्दिक स्वागत है पर फिर से हम आपके लाए नया गजट जो की है जैपी प्लस का हाट लाइन लंच बॉक्स आइए करते हैं इसका रिव्यू दोस्तों ये काफ़ी बढ़िया लंच बॉक्स है इसकी सब्सक्री खासियत य में दिया है आईए करते हैं इसका रिव्यू सब्सक्राइब लाइक एंड हिट बेल बटन पर लेटेस नोटिफिक यह आता है एक साल की वारंटी के साथ में और यह है बीपी एफ त्री जो सबसे बड़ी बात है तो दोस्तों यह आता है काई कलर में ब्लू और रेड के तो हुआ जाएगा तो दोस्तों आजे देखते हैं कैसा है काफी स्टर्डी मोटरियल है ठीक ठाक है यह इसके अंदर भी एयर है तो खुद भी यह जो है जो भी आपका खाना है उसको यह गरम रखेगा और यह इसका लिड है इसमें लिड में देखेंगे इसी में अगर आप हल कुछ करते हैं और यह कर लेते हैं तो यही पेज़ जो इसका केबल रखा हुआ है आराम से इसका केबल निकाल के देख सकते हैं तो कोई जंजट नहीं है कि केबल अपक हो जाए और लगभग लगभग पाउन मीटर के केबल है यह ठीक्ता कॉल्टिक है तो जो लोग वर्कि जाएंगे तो आपका तो कोई नुक्सार नहीं है लेकिन हमारे चैनल को जुरूर मिलेगी तो दोस्तों जली करते हैं इसको चेक यह हमने लगा दिया है यहां पर इसका तार इंडिकेशन दे रहा है और इसको बंद कर देते हैं यह गरम होने के बाद आटो कट हो जाएगा अपने आप यह बंद हो जाएगा वैसे खाना खाने से 20-25 मिनट पहरे लगा दे तो पूरी तरीकी से खाना गरम हो जाता है तोड़ा सा धकन ढीला रखना चाहिए ताकि पर चले गरम है यहां पर देखिए यह रबर लगी होई है ताकि जो गरम बॉक्स तो यह काफी गरम ह यह आपको नहीं यह देखिए यह भाप आपको दिख रही है यह थोड़ा सा यह भाप है करा और काफी ठीक ठाकरम से अंदर भी है उफ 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 काफी काफी जादा गरम है थोड़ी सी मुझे स्की कमी भी यह लगी कि भाई आपको रुमाल रखना पड़ेगा तेकिन बॉ कि समोसा गरम हो तो मैक्रो में की तरह काम निकलेगा कोई भी ऐसा खाना जो इसकी लिड से स्टील से चिपका हुआ है इसके टमपरेटर से गरम हो जाएगा लेकिन कोई भी ऐसी चीज है जो बीच में रहती है उसे उतना गरम नहीं होगा तो ठीक्ठा प्रोड़क्ट है 11-12 रुपे में आप कमचे कम थोड़ा बहुत गरम खाना खा सकते हैं तो यू शुड़ वाई जी